दोस्तों कभी ईद कभी दीवाली फिल्म की शूटिंग शुरू होने से पहले सलमान के साथ जबरदस डांस परफॉर्म करते नजर आई पूजा हेगडे कुशी दिन पहले सलमान खान अपनी फिल्म टाइगर 3 की शूटिंग पूरी करके फिरी हुए हैं और अब दर्शकों के बीच उनकी अगली फिल्म को लेकर चर्चा शुरू हो चुकी है दर्शक अब ये जानने के लिए वेट कर रहे हैं के सलमान अब किस मूवी की शूटिंग शुरू करेंगे खबरों में ऐसा बताया जा रहा है के सलमान टाइगर 3 के बाद कभी इद कभी दिवाली फिल्म की शूटिंग शुरू कर सकते हैं हलांके इस पर कोई ओफिशल अनाॉस्मेंट नहीं हुआ है लेकिन आपको बता दें तो सलमान कभी इद कभी दिवाली की रिलीज से पहले एक्ट्रेस पूजा हेगरे के साथ जबदस डांस परफॉमस करते हुए नजर आएंगे आपके मन में केई सारे सवाल उठ रहे होंगे कि क्या सलमान कोई इल्बम सांग तो नहीं बना रहे बता दें कि सलमान जल दुबई में पूजा हेगरे के साथ स्टेज शेयर करेंगे तो आईए जानते हैं इस कबर से जुड़ी पूरी अपडेट जैसे के सलमान खान फिर एक बार दबंग टूर के लिए दुबई जाने वाले हैं जहां सलमान खान फिर एक बार डांस परफॉमस करते नजर आएंगे और इस बार दबंग टूर की टीम में पूजा हेगरे भी जुड़ गई है और दोनों ही इस बार स्टेज पर आग लगाने वाले हैं क्योंके कभी इद कभी दिवाली फिल्म के रिलीज से पहले इन दोनों को एक साथ देखने के लिए तरशक बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं आपको बता दें तो ये दबंग टूर 25 फेबर वरी को देखने को मिलेगा जहां सल्मान अपनी एक टीम के साथ दुबई में बाहुल बनाने वाले हैं आपको बता दें के सल्मान की इस टीम में पूजा हेगडे, दिशापतानी, सोनाक्षी सिना, साई मंजेरकर, गुरु नदवा, कमाल खान, अयूश शर्मा और मनिश पॉल जैसे स्टार्स देखने को मिलेंगे तो दोस्तों आप कितना एक्साइटेड हो, सल्मान और पूजा हेगडे को डांस पर्फामर्स करते देखने के लिए हमें कमेंड में जरूर बताइएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो इस वीडियो को कर दें लाइक और मजीद इसी अपडेट जाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेला आइकान को प्रेस कर लें